जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने YouTube channel Satvik Mann में। हिंदू धर्म में तुलसी को बहुत ही पवित्र माना गया है। कहते हैं तुलसी के पौधे में माँ लक्ष्मी का वास होता है और अगर नियमित रूप से तुलसी की पूजा कर ली जाए, सुबह तुलसी पर नहा धोकर जल चढ़ाया जाए, शाम के समय तुलसी पर दिया जलाया जाए, तो ऐसा करने से माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। तुलसी पूजन का महत्व कार्तिक माह में और ज़्यादा बढ़ जाता है। कहा जाता है यदि कार्तिक माह में विधि विधान से tulsi puja कर ली जाए, tulsi vivaah किया जाए, तो साल भर तुलसी घर में हरी भरी रहती है। तुलसी की विशेष कृपा प्राप्त होती है। तुलसी विवाह के दिन कुछ खास उपाय कर लिए जाएं तो ऐसा करने से माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा प्राप्त होती है। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि तुलसी विवाह किस दिन है और तुलसी विवाह के दिन क्या-क्या उपाय करने से साल भर माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। साल 2022 में तुलसी विवाह 5 नवंबर दिन शुक्रवार का रहेगा। devuthaniekadashi 4 नवंबर की रहेगी। devuthaniekadashi के अगले दिन ही तुलसी विवाह किया जाता है। चलिए अब जानते कौन से वो उपाय हैं जो हमें तुलसी विवाह के दिन करने चाहिए, जिनको करने से घर में चली आ रही परेशानियां, जीवन में चली आ रही परेशानियां दूर होती है। तुलसी विवाह के दिन तुलसी पर शुद्ध देसी घी का दीपक जरूर जलाना चाहिए और ओम नमः भगवते वासुदेवाय मंत्र का कम से कम 11, 21, 51 या 101 बार अपनी श्रद्धा के अनुसार आप जाप कर सकते हैं। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और घर में सुख शांति समृद्धि बनी रहती है। यदि आपके घर में तुलसी नहीं है और कार्तिक माह में आप तुलसी लगाने की सोच रहे हैं तो तुलसी विवाह के दिन तुलसी घर में लगाना सबसे अच्छा माना जाता है। इस दिन तुलसी घर में लगाने के बाद उनसे साल भर हरी भरी रहने की प्रार्थना करें और इसके साथ ही इस चीज़ का भी ध्यान रखें कि तुलसी के आसपास किसी भी तरीके का कोई कांटेदार पौधा, कैक्टस, गुलाब नहीं होना चाहिए। साथ ही ये भी ध्यान रखें कि झाड़ू या डस्टबिन तुलसी के पास नहीं होने चाहिए। तुलसी के पास साफ सफाई का ज़रूर ध्यान रखें। यदि आपका वैवाहिक जीवन खुशहाल नहीं है, पति पत्नी में छोटी छोटी बातों को लेकर मनमुटाव रहता है और बात झगड़े तक पहुंच जाती है, तो ऐसे में तुलसी विवाह के दिन तुलसी जी को लाल चुनरी चढ़ाइए और उस चुनरी को अगले दिन किसी विवाहित स्त्री को दान कर दे। ऐसा करने से आपसी मनमुटाव दूर होगा और आपके रिश्ते में विश्वास और प्यार बढ़ेगा। यदि आपके विवाह के योग नहीं बन रहे हैं, विवाह में किसी तरीके की देरी हो रही है, तो तुलसी विवाह के दिन योग्य युवक युवतियों को चमेली के तेल का दिया तुलसी जी के पास जरूर जलाना चाहिए। ऐसा करने से विवाह के जल्द ही योग बनने लगेंगे। अपने जीवन को खुशहाल और सुखद बनाने के लिए तुलसी विवाह के दिन तुलसी के नीचे गाय के घी का दिया या सरसों के तेल का दिया जरूर जलाएं। मन चाहा जीवन साथी पाने के लिए तुलसी विवाह के दिन राधा कृष्ण की कोई भी तस्वीर अपने कक्ष में लगाएं, आपको बहुत ही जल्द असर देखने को मिलेगा। तुलसी विवाह के दिन यदि तुलसी में आप दिया जलाते हैं और ओम नमः भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करते हैं तो साथ ही साथ आपको तुलसी की परिक्रमा जरूर करनी चाहिए। श्रद्धा अनुसार 11, 21 या 51 या 101 बार आप तुलसी की परिक्रमा कर सकते हैं और जब आपकी परिक्रमा पूरी हो जाए तो उसके बाद तुलसी जी को छूकर अपने मन की सारी बातें तुलसी से कहें। साथ ही ये भी प्रार्थना करें कि तुलसी माता हमारे घर में सदा हरी भरी रहिएगा और अपनी कृपा हमारे ऊपर हमेशा बनाए रखिएगा।
इसके अलावा कहते हैं कि पीपल के वृक्ष में भगवान विष्णु का वास होता है। यदि devuthaniekadashi के दिन पीपल के वृक्ष को जल चढ़ाएं और शाम के समय पीपल के वृक्ष में दिया जलाएं तो ऐसा करने से भगवान विष्णु आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं। माना जाता है यदि आप devuthaniekadashi के दिन पूजन के समय भगवान विष्णु को हरि को पैसे चढ़ाते हैं और पूजन के बाद इन पैसों को उठाकर अपने पर्स में रखते हैं तो ऐसा करने से आपके पर्स में कभी भी पैसों की कमी नहीं होगी और हमेशा आपके पर्स में खुद ही खुद बढ़ोतरी होने लगेगी। यदि विवाह में किसी तरीके की बाधा आ रही है तो devuthaniekadashi के दिन tulsi vivaah का आयोजन जरूर करना चाहिए। साथ ही तुलसी मंगलाष्टक का पाठ जरूर करना चाहिए। ऐसा करने से विवाह में आ रही रुकावटें दूर होती हैं। सो फ्रेंड, आज का वीडियो इतना ही। tulsi vivaah और devuthaniekadashi के दिन ये उपाय करके आप भी अपने जीवन में चली आ रही परेशानियों को दूर कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ वीडियो में दी गई जानकारी आप सबके लिए यूजफुल होगी। वीडियो अगर पसंद आई और आपको लगा हो कि आपको कोई जानकारी मिली है तो वीडियो को फ्रेंड फैमिली के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर ले ताकि इसी तरीके की और वीडियो आपको समय से मिल सके। चलिए मिलती हूँ नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक स्वस्थ रहिए, खुश रहिए।